तो Punjab and Haryana high court की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। Punjab and Haryana high court में जो वैकेंसीज निकली हुई हैं उनसे संबंधित तीन प्रकार के नोटिफिकेशन निकाले गए हैं। तो आपको इस वीडियो में तीनों ही नोटिफिकेशन की जो डिटेल है वो दी जाएगी, तो आपको ये वीडियो पूरा देखना है। तो पहला नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं, 27 अगस्त का ये नोटिफिकेशन है। एडवर्टाइजमेंट नंबर पंजाब की है और हरियाणा की, यानी कि दोनों ही रीजन की जो एडवर्टाइजमेंट थी उनसे संबंधित एक ही सिंगल नोटिफिकेशन निकाला गया है। तो ड्राइवर की जो वैकेंसीज निकली थी उसके बारे में है। रिटन एग्जाम इसका होगा 19 सितंबर 2021 टेंटेटिवली, और कहां पर होगा, लोकेशन क्या रहेगी आपको पता ही है, सेम ही रहती है, चंडीगढ़, मोहाली, यहां पर आपके एग्जाम सेंटर्स होंगे। पैटर्न ऑफ एग्जाम क्या रहेगा, तो आपको पता है ड्राइवर का एग्जाम है तो ऐसे ही क्वेश्चंस आएंगे। 50 एमसीक्यू आएंगे, किससे संबंधित, ट्रैफिक सिग्नल से संबंधित, रूल से संबंधित, और जो ड्राइविंग के जो स्किल्स होती है उससे संबंधित। और बाकी के जो क्वेश्चंस होंगे वो कैसे होंगे, जनरल अवेयरनेस और एप्टीट्यूड के। एक क्वेश्चन का एक मार्क्स होगा और there will be no negative marking. कमाल की बात है, नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो जो Punjab and Haryana high court का जो क्लर्क का एग्जाम होता है उसमें नेगेटिव मार्किंग होती है, यहां पर इन्होंने नहीं रखी है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है। Mode of selection, the candidate who will secure 40% or more marks will be deemed to be qualified in the written examination. तो 40% मार्क्स कम से कम आने चाहिए। तो जिसके रिटन एग्जाम 40% मार्क्स आ जाएंगे उन्हें किसके लिए बुलाया जाएगा फिर आगे, प्रैक्टिकल ड्राइविंग टेस्ट के लिए और इंटरेक्शन के लिए जो बाद में होगी। The final selection will be based on the marks obtained by the candidates in the practical driving test. तो देखिए फाइनल सिलेक्शन किसके आधार पर होगी, जो आपके मार्क्स आएंगे किसमें, प्रैक्टिकल ड्राइविंग टेस्ट में। ये बात आपको ध्यान रखनी है। इंस्ट्रक्शंस रिगार्डिंग कोविड नाइनटीन, तो ये तो सेंट्रल गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है, इसलिए इन्होंने लिख दी है कि कोविड गाइडलाइंस का आपको पालन करना है। कैसे करना है, वियरिंग ऑफ मास्क, कौन से वाला, एन नाइनटी फाइव या फिर 3 लेयर वाला मास्क। तो देखिए हैंड सैनिटाइजर तो लाना है, लेकिन वो बोतल भी कैसी होनी चाहिए, transparent. Candidates have, have to follow COVID nineteen guidelines, जैसे कि सोशल डिस्टेंसिंग, पर्सनल हाइजीन, ये सब आपको पालन करना है एग्जामिनेशन सेंटर में। Candidates has to produce duly filled self declaration form along with admit card. तो एडमिट कार्ड के साथ ही आपको जो डिक्लेरेशन फॉर्म है वो लेकर जाना है। ये, ये वो है डिक्लेरेशन फॉर्म, ये आपको भरकर प्रिंट आउट निकलवाकर लेकर जाना है। तो इसमें क्या कहा गया है कि आपको किसी प्रकार का कोई इशू है अभी, जैसे कि cough, breathlessness, sore throat, runny nose, body ache, fever, अगर ये सब है तो आप देख लेना, अगर नहीं है तो नो कर देना। अगर होगा तो फिर आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है एग्जामिनेशन सेंटर में, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखना कि जात कि इनमें से सभी नो ही आपको टिक करने हैं। ठीक है, ये तो था पहला नोटिफिकेशन जो एग्जामिनेशन पैटर्न था ड्राइवर की वैकेंसीज का। अब बाकी के दो नोटिफिकेशन भी देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं ये दूसरा नोटिफिकेशन भी 27 अगस्त का जारी किया गया है। तो देखिए कुछ डिस्क्रिपेंसीज पाई गई हैं जिन-, जिनके नीचे रोल नंबर दिए गए हैं। All such applicants were granted one time special opportunity to remove their discrepancies. तो इन्हें डिस्क्रिपेंसीज रिमूव करने का जो टाइम दिया गया था तेईस अगस्त से पहले पहले इन्हें अपनी डिस्क्रिपेंसी खत्म करनी थी। ये लोग जो है अब एग्जाम नहीं दे पाएंगे। तो जैसे आप देख सकते हैं ये है पहले लिस्ट वन ए, इसमें तीन कैंडिडेट्स के नाम है, क्या प्रॉब्लम है, whose fee could not be reconciled with bank records. उसके बाद आप नीचे भी देख सकते हैं कितने सारे रोल नंबर है, इन सब का कैंडिडेचर जो है अब रिजेक्ट कर दिया गया है। तो ऐसे ही बहुत बड़ी लिस्ट जारी की गई है, सभी अपना रोल नंबर देखें और अब आप एग्जाम नहीं दे पाएंगे। तो ये थी रिजेक्शन लिस्ट। अब दूसरा नोटिफिकेशन देख लेते हैं। तो ये एक और नोटिफिकेशन है सत्ताईस अगस्त का, ये हरियाणा रीजन का है, ड्राइवर की वैकेंसीज का। तो इन्हें भी जो है वन टाइम अपॉर्चुनिटी दी गई थी तेईस अगस्त तक कि अपने रिजेक्शन जो अभी आपकी प्रॉब्लम है, डिस्क्रिपेंसी है, उसे ठीक कर लें, लेकिन इन्होंने भी ठीक नहीं की है, तो इनका भी जो है कैंडिडेचर जो है अब कैंसिल कर दिया गया है। तो आप देख लेना एक बार पूरी लिस्ट को ऑफिशियल वेबसाइट से।